नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं Amar nath jha आपके समक्ष कक्षा आठवीं का गणित का वर्कशीट संख्या 27 लेकर के उपस्थित। यह दिनांक उनतीस दस दो हज़ार इक्कीस का है। हमारा टॉपिक है, अब नया चैप्टर है क्षेत्रमिति। हम अपने आसपास विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ देखते हैं, सभी वस्तुओं का कोई न कोई आकृति होता है। अब इनमें से कुछ वस्तुओं की आकृतियों का स्वरूप जटिल होता है, कुछ सरल होता है। कुछ आकृतियों को हम ज्यामितीय आकृति भी कहते हैं, क्योंकि उन आकृतियों को, उन आकृतियों के गुण और आकार हमारे द्वारा परिभाषित किए जा चुके हैं। उन आकृतियों का परिमाप, परिधियां, क्षेत्रफल भी हम ज्ञात कर सकते हैं। इन्हीं ज्यामितीय आकृतियों में से कुछ के बारे में पढ़ेंगे और कुछ का फॉर्मूला हम सीखेंगे, दोहराएँगे। ये देखिए, ये त्रिभुज, त्रिभुज किसे कहते हैं? तीन भुजाओं से बनी बंद आकृति को, तीन रेखाखंडों से बनी बंद आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं। परिमाप होता है तीनों भुजाओं का जोड़ A plus B plus C, और क्षेत्रफल होता है एक बटे दो आधार गुने ऊंचाई, आधार बी है और ऊंचाई एच है तो एक बटे दो बी गुने एच, यानी आधार गुने ऊंचाई। उसी प्रकार ये वर्ग है जिसकी चारों भुजा बराबर होती है और प्रत्येक को 90 डिग्री का होता है। तो इसकी जो परिमाप हो जाएगी, ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, चारों ए, तो चारों को जोड़ेंगे तो चार ए। और क्षेत्रफल होता है एक ए गुने ए, भुजा गुने भुजा, यानी भुजा स्क्वायर या ए स्क्वायर। अब ये आयत है जिस, जिसके आमने सामने की भुजा बराबर और समांतर होती है और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। तो ये एल है तो ये, ये भी एल, ऊपर वाला एल हो जाएगा, और ये बी है तो ये भी बी हो जाएगा। तो परिमाप क्या हो जाएगा, एल बी फिर एल बी, यानी एल बी को जोड़ लो और दो से मल्टीप्लाई कर दो, L two into L plus B. और जो क्षेत्रफल होता है एल इंटू बी, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। इसी प्रकार ये समांतर चतुर्भुज होता है, तो समांतर चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएँ बराबर और समांतर होती है। तो इसमें जो परिमाप होता है, आमने सामने की भुजा बराबर है तो ये ए है तो ये भी ए हो जाएगा, ये बी है तो ये भी बी हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ए बी को जोड़ दीजिए और इसको दो से गुना कर दीजिए, ए A plus B into two. और जो क्षेत्रफल होगा एक बट्टे दो आधा मतलब आधार गुने ऊंचाई, सिर्फ एक बट्टे दो नहीं, आधार गुने ऊंचाई बी गुने एच। अब सम चतुर्भुज होता है, सम चतुर्भुज के ये विकर्ण होते हैं, आपस में एक दूसरे को समकोण पे समद्विभाजित करते हैं और चारे भुजाएं इसके बराबर होते हैं, विकर्ण एक दूसरे को के लंब समद्विभाजक होते हैं। तो ये चारों भुजा बराबर है तो परिमाप ए गुने ए मतलब A plus A plus A plus A यानी चार ए हो जाएगा। और क्षेत्रफल होता है एक बट्टे दो गुने विकर्णों का गुणनफल D one into D two, D one और डी टू विकर्ण है तो एक बट्टे दो गुने विकर्णों का गुणनफल। इसी प्रकार ये समलंब चतुर्भुज होता है। समलंब चतुर्भुज में क्या होता है, आमने सामने का एक युग्म सिर्फ समांतर होता है, सिर्फ समांतर की बात करें तो ये यदि चारों भुजा दिया हुआ ए प्लस तो ए बी सी और डी सबका जोड़ होगा A plus B plus C plus D, इसका परिमाप होगा। और इसका जो क्षेत्रफल होता है वो होता है समांतर भुजाओं के जोड़, पहले तो A plus B, A plus B और का एक बट्टे दो करें और गुने ऊंचाई, यानी समांतर भुजाओं के जोड़ बट्टे दो, A one by two H into B H, A plus B. और सामान्य चतुर्भुज कोई भी है तो इसमें एक विकर्ण डाल लें, चारों रेखाखंडों से बंद आकृति को हम ये कहते हैं, तो इसकी जो परिमाप होगा A plus B plus C plus D. और जो क्षेत्रफल होगा इसमें अलग अलग दिया हुआ है तो एक दो त्रिभुज बन जा रहा है, तो इस त्रिभुज का जोड़ इस त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बट्टे दो आधार गुणे ऊंचाई डी वन इंटू एच और ये D one into H two, तो वन बाई टू यहाँ पे जो होगा इस त्रिभुज का क्षेत्रफल one by two, one by two D one into H plus one by two D, यहाँ एच वन दिया हुआ है, दो एच वन है, एच वन और एच टू, तो डी तो एक ही रहेगा और एच टू, तो one by two D common H one plus H two, तो यही आपका फॉर्मूला है यहाँ पे one by two D one H one plus H two. अब ये आयत, ये इसको कहते हैं वृत्त। इसमें वृत्त में क्या होता है, यहाँ पे एक केंद्र होता है और ये त्रिज्या होती है, और जो ये है इसके परिधि है, वृत्त पर कोई बिंदु है, इसके अंदर का क्षेत्रफल ज्ञात करते। तो ये दिया हुआ एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं का बिंदु पथ, यानी जो ये होता है वृत्त होता है, यहाँ से एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं से बनी एक आकृति, जिसको हम वृत्त वृत्त कहते हैं। अब ये इसको हम केंद्र कहते हैं और ये इसको हम त्रिज्या कहते हैं आर, और ये परिधि कहलाता है। अब इसका परिधि होता है टू पाई आर. बाकी में परिमाप नाम दिया जाता है, इसका परिमाप को परिधि नाम दिया गया है। इसका क्षेत्रफल होता है pi into R square. Pi का वैल्यू होता है बाईस बटे सात या तीन पॉइंट एक चार। ठीक है, ये था आज का वर्कशीट। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर। धन्यवाद।